नमस्कार, Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। इस नई पहल के जरिए हम रोज की खबरों में से कुछ सवाल बनाएंगे और उन्हें यहाँ डिस्कस करेंगे। ये वैसे सवाल होंगे जो UPSC में कई बार सीधे पूछ लिए जाते हैं या फिर कथन के रूप में पूछे जाते हैं। इसके अलावा state PCS, IAS, SSC, bank PO, railway, UGC NET, CDS, CAPF और एनडीए जैसी परीक्षाओं में ये सीधे-सीधे सवाल पूछ लिए जाते हैं। शुरुआत करते हैं कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ। कल हमने आपसे पूछा था 2018 के लिए ज्ञानपीठ अवार्ड किसे दिया गया है? A Girish Karnad, B Salman Rushdie, C Amish Tripathi या डी अमिताभ घोष। हाल ही में जाने माने अंग्रेजी लेखक अमिताभ घोष को 2018 का ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया है। यह अब तक का चौवनवां ज्ञानपीठ अवार्ड है। यह अवार्ड उन्हें अंग्रेजी में सराहनीय योगदान के लिए दिया गया। अमिताभ घोष ज्ञानपीठ अवार्ड पाने वाले पहले इंग्लिश राइटर हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन डी अमिताभ घोष। अब देखते हैं आज का पहला सवाल। निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता में इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क की समीक्षा के लिए एक समिति गठित की गई थी? A C Rangarajan, B Bibek Debroy, C Bimal Jalan या D Urjit Patel. RBI reserve पर बिमल जालान समिति जून के अंतिम में अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। आपको बता दें कि 26 दिसंबर 2018 को इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क की समीक्षा के लिए छह सदस्यीय समिति का गठन किया गया था। इसकी अध्यक्षता बिमल जालान कर रहे थे। तो पहले प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन सी बिमल जालान। प्रश्न दो, निम्नलिखित में से किस संगठन ने स्वदेशी रूप से विकसित हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल का परीक्षण किया है? A ISRO, B DRDO, C IISc या डी इनमें से कोई नहीं। डीआरडीओ ने स्वदेश विकसित हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन व्हीकल का परीक्षण किया है। इसका मकसद कई महत्वपूर्ण तकनीकों का प्रदर्शन करना था। इस प्रोजेक्ट के तहत एक हाइपरसोनिक व्हीकल है, यह स्क्रैमजेट इंजन से संचालित होता है। यह एक डुअल यूज टेक्नोलॉजी है। इसके द्वारा कम कीमत में उपग्रह लॉन्च किए जा सकते हैं। साथ ही यह भविष्य में लॉन्ग रेंज क्रूज मिसाइल के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो प्रश्न दो का सही जवाब होगा ऑप्शन बी डीआरडीओ।
प्रश्न तीन, State parties to convention to rights of person with disability के बारहवें सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? A Geneva, B Washington, C New York या डी लंदन। 11 से 13 जून के बीच न्यूयॉर्क में state parties to the convention to right of person with disability की बारहवीं कॉन्फ्रेंस का आयोजन हुआ। इसमें भारत से दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग की सचिव शकुंतला डोले ने भाग लिया। आपको बता दें कि convention to right of person with disability यानी सीआरपीडी को यूएन की जनरल असेंबली में दिसंबर 2006 में अपनाया गया था। यह कन्वेंशन मई 2008 से प्रभावी है। इस कन्वेंशन के कार्यान्वयन के लिए इसके पक्षकार देश नियमित तौर पर मिलते हैं। तो प्रश्न तीन का सही जवाब होगा ऑप्शन सी न्यूयॉर्क। प्रश्न चार, निम्नलिखित में से किस प्रक्षेपण यान से चंद्रयान टू का प्रक्षेपण किया जाएगा? A G S L V mark one, B G S L V mark two, C G S L V mark three या D G S L V mark four. हाल ही में इसरो प्रमुख के सिवान ने आगामी 15 जुलाई को चंद्रयान टू के प्रक्षेपण की जानकारी दी है। इसका प्रक्षेपण G S L V mark three से किया जाएगा। आपको बता दें कि चंद्रयान टू भारत का दूसरा चंद्रमा मिशन है। इससे पहले चंद्रयान वन को 2008 में लॉन्च किया गया था। चंद्रयान टू के तहत एक ऑर्बिटर, एक लैंडर और एक रोवर को शामिल किया जाएगा। इसमें शामिल किए जाने वाले लैंडर का नाम विक्रम और रोवर का नाम प्रज्ञान रखा गया है। यह मिशन चंद्रमा के दक्षिणी हिस्से के बारे में जानकारियां जुटाएगा। तो प्रश्न चार का सही जवाब है option C G S L V mark three. प्रश्न पांच, सुर्खियों में रहा डीबीटी ट्राइबल क्या है? ए एक वेब पोर्टल, बी एक ऐप, सी जनजातीय मामलों के मंत्रालय द्वारा जारी की गई एक योजना या डी जनजातियों को कर में छूट। जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने डीबीटी ट्राइबल नाम से एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है। इसका मकसद विद्यार्थियों के लिए छात्रवृत्ति प्रक्रिया में और तेजी लाना है ताकि उनके बैंक खाते में छात्रवृत्ति सीधे पहुंच सके। तो प्रश्न पांच का सही जवाब होगा ऑप्शन ए एक वेब पोर्टल। प्रश्न छह, हाल ही में सरकार ने कब तक सभी के लिए स्वच्छ जल उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा है? ए 2020, बी 2025, सी 2024 या डी 2030। सरकार ने 2024 तक सभी के लिए स्वच्छ जल उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा है। जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने इस संदर्भ में रिपोर्टर्स को यह जानकारी मुहैया कराई। उनके मुताबिक उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, झारखंड और ओडिशा जैसे राज्यों में स्वच्छ जल की मात्रा पाँच फीसदी से भी कम है। तो प्रश्न छह का सही जवाब होगा ऑप्शन सी 2024।
प्रश्न सात, हाल ही में छत्तीसगढ़ सरकार ने किस जनजाति के लिए वन अधिकार अधिनियम में छूट देने की प्रक्रिया शुरू की है? ए हलबा, बी अबूझमारिया, सी गोंड या डी बाइसन हॉर्न मारिया। छत्तीसगढ़ सरकार ने अबूझमारिया जनजाति को उनके आवास के अधिकार देने के लिए प्रक्रिया शुरू की है। इन्हें वन अधिकार अधिनियम 2006 के तहत ये अधिकार दिए जाएंगे। अबूझमारिया छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में अबूझमाड़ में रहती है। यह पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप यानी पीवीटीजी में शामिल है। यह जनजाति नक्सलवाद से संबंधित मानी जाती है। आपको बता दें कि 18 राज्यों और एक संघ शासित प्रदेश अंडमान और निकोबार में 75 पीवीटीजी हैं। तो प्रश्न सात का सही जवाब होगा ऑप्शन बी अबूझ मारिया। प्रश्न आठ, निम्नलिखित में से किस समूह को ऑस्ट्रेलिया में कोयला खनन के लिए मंजूरी मिल गई है? A Adani group, B Hindustan copper limited, C Kudremukh limited या डी वेदांता। हाल ही में भारत के अहमदाबाद स्थित अडानी ग्रुप को ऑस्ट्रेलिया में कोयला खनन के लिए मंजूरी मिल गई है। अडानी ग्रुप की बात करें तो इसकी स्थापना 1988 में की गई थी। वर्तमान में इसके चेयरमैन गौतम अडानी हैं। तो प्रश्न आठ का सही जवाब होगा ऑप्शन ए अडानी ग्रुप। प्रश्न नौ, हाल ही में बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने किस देश के साथ मिलकर डायरेक्टर जनरल स्तर की बातचीत का आयोजन किया? ए म्यांमार, बी चीन, सी बांग्लादेश या डी नेपाल। बीएसएफ ने बांग्लादेश के साथ डायरेक्टर जनरल के स्तर की बातचीत का आयोजन किया। इसमें जाली मुद्रा, नशीले पदार्थों के व्यापार और पशुओं की तस्करी जैसे मुद्दों पर बातचीत हुई। बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स भारत में सीमा की निगरानी करने वाला बल है। इसकी स्थापना 1 दिसंबर 1965 को हुई थी। यह एक पैरामिलिट्री फोर्स है। यह शांति काल में देश की स्थलीय सीमा की निगरानी करता है। इसका प्रशासनिक नियंत्रण गृह मंत्रालय के पास है। वर्तमान में यह दुनिया का सबसे बड़ा सीमा सुरक्षा बल है। तो प्रश्न नौ का सही जवाब होगा ऑप्शन सी बांग्लादेश। प्रश्न दस, international day of family remittance कब मनाया जाता है? ए 15 जून, बी 16 जून, सी 17 जून या डी 18 June. International day of family remittance 16 June को मनाया जाता है। इसके लिए custodian international fund for agricultural development है। इसका मकसद 200 मिलियन से ज़्यादा प्रवासियों के योगदान को पहचान देना है। यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली ने इस दिवस को जून 2018 में अपनाया था। तो प्रश्न 10 का सही जवाब होगा ऑप्शन बी 16 जून। अब नोट करते हैं आज का प्रैक्टिस क्वेश्चन। सवाल है, सुर्खियों में रहे ली चोंग वी का संबंध किस खेल से है? A cricket, B hockey, C कुश्ती या डी बैडमिंटन। आप इस सवाल का सही जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। कल हम इस सवाल के सही जवाब और कुछ नए सवालों के साथ फिर से हाजिर होंगे। नमस्कार।